हम जीवन जीने के लिए कुछ न कुछ करते हैं कुछ कारिय हम करते हैं अर्थिक संपनता के लिए कुछ कारिय हम करते हैं इस रिधय को प्रसंद करने के लिए तो हम मैंसे अधिकतर लोग ये सोच सोच के चिंता में रहते हैं कि जो कारी हमने सूचा था वो वैसा नहीं हुआ कि ये कारी पूर्ण नहीं हुआ तब काम की अधिकता को देखकर चिंता में आ जाते हैं अब ये चिंता जो है ये दुख को आमंत्रित रहती है और ये दुख पल-पल हमें मार देता है सुची क्या ये सच है क्या काम की अधिक्ता हमें सच में मार देती है कदापी ने समझे एक महतुपुण बाद आज तक इस संसार में जितने भी महापुरुश आए उनके पास भी उतना ही समय था जितना आज आपके पास है उतने ही घड़ियां थी उतने ही प्रैद थे अंतर बस इतना कि उन्होंने चिंता में समय नश्ट नहीं किया उन्होंने योजना बनाई उसे कार्यान वित किया और जीवन में महान से महान कार्य किये जिसके कारण आज भी हम उन महापुरुशों को स्मरेंग करते हैं एक महत पुर्ण बात स्मरेंग रखे काम की अधेकता हमें नहीं मारते काम की चिंता हमें मारते तो इस चिंता को कहीं प्याग दीजे और निरंतर प्रयास कीजे यूजना बद्ध बन जाई और जीवन में केवल आगे बढ़ें आनन्द है आनन्द होगे प्रूडा सा आनन्द निकाल कर मेरे साथ के हैं राधे राधे